आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है जहां पर मैं Goal Seek सिखाने वाला हूं। ये What-If Analysis का एक फीचर है जिससे आप एक आंसर को back-calculate कर सकते हैं। आइए देखते हैं इसका मतलब क्या है। फर्स्ट एक्सरसाइज में मैं आपको एक डेटा दिखाने वाला हूं जहां प्राइस है बारह रुपए, क्वांटिटी है पांच हजार और उसके बेसिस पे हम कह सकते हैं कि दोनों को मल्टीप्लाई करने पे सेल्स कैलकुलेट हो जाता है। दूसरी तरफ एक फिक्स्ड कॉस्ट है बारह हजार और वेरिएबल कॉस्ट है जो कि है 65% ऑफ द सेल्स। अब टोटल कॉस्ट को अगर देखा जाए तो यह पता लगता है कि fixed cost plus 65% of the sales comes out to be 51,000 और जिसके बेसिस पे हम कह सकते हैं प्रॉफिट है 9,000। कैसे? ए यानी कि 60,000 माइनस बी जो कि 51,000 है। अब अगर मैं आपसे पूछता हूं कि मुझे अगर प्रॉफिट 10,000 रीच करना है, यानी कि 9,000 आज है, मुझे 10,000 टारगेट रीच करना है, तो मुझे प्राइस कितना बढ़ाना पड़ेगा जिससे कि मैं 10,000 का प्रॉफिट रीच कर पाऊंगा। तो मुझे back-calculate करना है कुछ ऐसा कि ये नंबर जो 12 कुछ ऐसा चेंज हो जिससे ये 9,000 10,000 बन जाए, राइट? तो इसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे Goal Seek, यानी कि हमारा गोल तय है, हमारा लक्ष्य तय है, उसे सीक करना है, वहां तक पहुंचना है। तो जाइए डेटा में, What-If Analysis के टैब में और क्लिक कर दीजिए Goal Seek के ऊपर। यहां तीन बॉक्सेस मिलेंगे, आइए एक एक करके इसके बारे में जानते हैं। सबसे पहले ध्यान से देखना पड़ेगा कि दो जगह पे पूछा जा रहा है सेल के रेफरेंस के बारे में, लेकिन बीच वाला बॉक्स है वहां एक वैल्यू इनपुट करने को कहा गया है, यानी कि आपको टाइप करना पड़ेगा। ओके, दूसरा सेट विच सेल, यानी कि कौन सा ऐसा सेल है जिसको आपको एक लक्ष्य स्थित करना है। यह है वो सेल, यह है set this cell to what value, मान लीजिए 10,000, by changing any one cell जिस पर वो डिपेंड हो रहा है। It could be price, it could be quantity. So फिलहाल मैं लेता हूं प्राइस। वापस देखते हैं सेट दिस सेल, यानी कि प्रॉफिट वाला cell, to a value of 10,000 positive by changing cell price, and मैं प्रेस कर देता हूं ओके। वाओ, यानी कि अगर मैं प्राइस को करीब करीब 12.6 तक ले जाता हूं तो मेरा सेल्स बदल जाएगा, मेरा वेरिएबल कॉस्ट भी थोड़ा सा बदलेगा और जिसके कारण मुझे प्रॉफिट 10,000 आने में मदद मिलेगी। अब आप कह सकते हैं कि मुझे ना 12,000 के प्रॉफिट तक पहुंचना है, तो एक बार क्विक रिकैप कर लेते हैं। Data, what if analysis, goal seek, कौन से सेल को रेफर करें जिसमें गोल बसा है, ये सेल जिसके अंदर प्रॉफिट 10,000 दिखा रहा है, लेकिन मुझे उसको 12,000 तक लेके जाना है बाय चेंजिंग प्राइस। ओके, उसने back-calculate किया और आपको बता दिया कि आपको प्राइस 13.7 तक लेके जाना है और तभी आप प्रॉफिट 12,000 तक पहुंच पाएंगे। एक Example और देता हूं एक्सरसाइज 2 में, थोड़ा सा एडवांस्ड है और इसके लिए आपको पीएमटी के फाइनेंशियल फंक्शन को जानना चाहिए। ये तब इस्तेमाल होता है जब आप ईएमआई कैलकुलेट करना चाहते हैं। ईएमआई मतलब लोन आपने लिया है और हर महीने की जो किश्त जाती है आपके बैंक अकाउंट से, वो ईएमआई कितना हो। अब मान लीजिए लोन अमाउंट है 5 लाख, इंटरेस्ट है 13%, 2 साल में आपको पे करना है, हर महीने की किश्त है और महीने के शुरुआत में आपकी पेमेंट जाती है। मैंने पीएमटी फंक्शन के ऊपर एक अलग सा वीडियो बनाया है, आप चाहे तो एक बार क्विक रिकैप देख सकते हैं। पीएमटी का मतलब है रेट, रेट क्या है 13% डिवाइड बाय 12, यानी कि डिवाइड बाय मंथ जो एक साल में होते हैं। उसके बाद नंबर ऑफ पीरियड, ये 2 नहीं 2 इंटू ट्वेल्व होने चाहिए। क्यों? क्योंकि आपके 2 साल में 24 इंस्टॉलमेंट जाने वाले हैं, तो कितने number of period of instalments. Next, आज के दिन आपने लोन कितना लिया है, तो ये मैंने एक छोटा सा रिकैप दिया, लेकिन अगर और अच्छे से आपको इसके बारे में समझना है तो हमारे पीएमटी फंक्शन को एक बार ध्यान से देखें। अब आप कहोगे ऋषभ ये नेगेटिव क्यों है? बिकॉज 5 लाख रुपए आज के दिन आ रहे हैं आपके पॉकेट में और ये ईएमआई आपके पॉकेट से जाएंगे, इसलिए नेगेटिव है। अब आप कहते हो कि मुझे 20,000 से ज्यादा ईएमआई नहीं भरनी है, तो उसके बेसिस पे मैं लोन कितना ले सकता हूं? तो आइए देखते हैं कैसे कैलकुलेट किया जाए। एक तरीका यह कि रैंडमली नंबर डालते रहें और चेक करते रहें कि अमाउंट कितना आ रहा है, लेकिन ये सही तरीका नहीं है क्योंकि बहुत टाइम लग सकता है। दूसरा तरीका है डेटा में जाके Goal Seek में पहुंच जाइए और सोचिए, सेट दिस सेल, यानी कि जिसमें आपने ईएमआई का कैलकुलेशन किया है, to a value of minus का साइन याद रखिएगा क्योंकि ये एक अमाउंट पे हो रहा है आपके पॉकेट से। अगर आप माइनस नहीं देंगे तो आंसर नहीं निकलेगा सही। तो minus twenty thousand by changing the cell of loan amount and okay press करने पे आपको back-calculate करने पे ये पता चलता है कि आप लोन ले सकते हैं 4,20,682। तो ये हो गया back-calculate और यही इस्तेमाल किया जाता है goal seek, back calculate the input based on a given output. मैंने ट्राई किया है दो Example के जरिए आपको ये समझाने का। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज रिव्यू और फीडबैक में कमेंट जरूर छोड़ दीजिएगा।